ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 124 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक आपने पढ़ा। शिवानी को वॉशरूम की तरफ गए काफ़ी देर हो चुकी थी, लेकिन वह अब तक बाहर नहीं आई थी। विक्रम को अब कुछ तो मैटर सीरियस लग रहा था और शिवानी टेंशन में लग रही थी, इसीलिए विक्रम ने अपना लैपटॉप बंद किया और वॉशरूम की तरफ बढ़ते हुए बोला, क्या बात है शिवानी, आज तुम कुछ ज़्यादा नहीं नहा रही हो, आज ही खुद को दो टोन गोरा कर दोगी क्या? कहते हुए विक्रम ने वॉशरूम का दरवाज़ा खोल दिया। पर अपने सामने का नज़ारा देखकर विक्रम की आंखें खुली की खुली रह गई, क्योंकि शिवानी शावर ऑन करके शावर के नीचे बैठी हुई थी। वह पूरी तरह से भीग रही थी और शॉवर के पानी के साथ साथ शिवानी की आंखों से भी आंसू बह रहे थे जो विक्रम से छुपे नहीं थे। अब आगे विक्रम ने देखा तो शिवानी शावर के नीचे बैठी भीगती हुई रोए जा रही थी। विक्रम जैसे ही उससे बात करने के लिए उसके करीब गया, शिवानी ने अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया, जैसे वह विक्रम से बात ही ना करना चाहती हो। विक्रम को समझ नहीं आ रहा कि सुबह तक तो शिवानी उसे छोड़कर कॉलेज जाने तक के लिए तैयार नहीं थी और अभी ऐसे बिहेव कर रही थी जैसे उल्टा उससे नाराज है। विक्रम शिवानी को मनाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन शिवानी अचानक से उस पर बरस पड़ी और नाराज होते हुए बोली, खबरदार जो मुझे हाथ लगाया, समझते क्या हो तुम खुद को विक्रम? तुम कहते हो तुम्हारी सिक्योरिटी बहुत टाइट है, फिर कैसे तुम्हारी सिक्योरिटी के बीचों बीच हमारा मनाली वाला वीडियो मेरे कॉलेज तक पहुंचा और वह वीडियो पहुंचा तो पहुंचा, लोगों को हमारी शादी के बारे में पता तक नहीं है। जब मैंने सबको बताने की कोशिश कि मैं तुम्हारी वाइफ हूं तो वह लोग उल्टा मुझ पर हंसने लगे, मेरा मजाक बनाने लगे, मुझे कहा कि मैं सपने अच्छे देखती हूँ। लोगों ने तो ये तक कहा कि अमीरों की रखेल होने से कोई उनकी पत्नी नहीं बन जाता। बोलो विक्रम, क्या हूँ मैं तुम्हारे लिए? अगर मैं तुम्हारे लिए तुम्हारी रखेल नहीं पत्नी हूँ तो ये बात दुनिया को पता क्यों नहीं है? विक्रम को तो यकीन ही नहीं हो रहा था कि कोई कैसे उन दोनों के प्राइवेट मोमेंट्स का वीडियो बनाकर लीक कर सकता है। विक्रम ने शिवानी को समझाया, शिवानी मैं हमेशा से चाहता था तुम अपनी रुकी हुई एजुकेशन कंप्लीट करो, इसीलिए तुम्हारी और अपनी शादी को पब्लिक नहीं किया। ऊपर से सारिका के फादर ने तुम पर अटैक भी किया था, जिसकी वजह से हमारी शादी हिडन थी, लेकिन तुम चिंता मत करो, जिस किसी ने भी यह घटिया हरकत की है मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। कहते हुए विक्रम ने शिवानी को गले से लगा लिया। दूसरी तरफ अचानक से विद्युत के मोबाइल पर एक कॉल आई। विद्युत में जैसे ही फोन उठाकर बोला, हेलो, कुछ पता चला? यस सर, हमें पता चला है कि उसे थर्ड स्टेज का लिवर कैंसर है और उनका सर्वाइवल रेट ऑलमोस्ट ज़ीरो परसेंट है, इसीलिए अचानक से वह अपनी प्रॉपर्टी का पूरा सेटलमेंट करना चाहते हैं कहकर एक जासूस ने ही, जिसे विद्युत ने ही कुछ इन्फॉर्मेशन निकालने के लिए हायर किया था, कॉल डिस्कनेक्ट कर दिया। तो ये बात है जो मेरे सो कॉल्ड पिताजी को अचानक से मेरी याद आ गई, लेकिन don't worry, मैं आपको इतनी जल्दी मरने नहीं दूंगा, विद्युत ने अपने हाथ में लिए हुए मोबाइल की तरफ देखते हुए कहा। दूसरी तरफ परिधि पराग को अधिराज की हालत की पूरी वजह और यह कि परिधि के अकेलेपन में अधिराज ने जाने अनजाने ही सही पर उसकी कितनी मदद की है ये बता रही थी। पराग को पूरी सिचुएशन तो समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन फिर भी उसने परिधि से वादा किया, मैं कोशिश करूंगा तेरे और मिस्टर अधिराज के रिश्ते को समझने की, लेकिन मैं प्रॉमिस नहीं कर सकता। अगले दिन शिवानी आज किसी हाल में कॉलेज नहीं जाना चाहती थी। वह अभी विक्रम से नाराज थी, अगर उसका बस चलता तो अभी विक्रम से बहुत झगड़ा करती, लेकिन जो विक्रम ने उसे अपनी और उसकी शादी दुनिया को ना पता होने की वजह बताई थी, वह वजह भी तो जायज थी। शिवानी कॉलेज जाने का टाइम निकल चुका था, विक्रम को आज से ऑफिस जाना था, लेकिन शिवानी की हालत देखते हुए वह नहीं गया था। थोड़ी ही देर में विक्रम शिवानी से जिद करने लगा कि कपड़े चेंज कर लो, हम कहीं घूमने चलते हैं। शिवानी उसकी बात नहीं मनाना चाहती थी, लेकिन फिर भी वह अपने पति का दिल भी नहीं तोड़ना चाहती थी। मन मार शिवानी विक्रम के साथ जाने को तैयार हो गई, लेकिन ये क्या, विक्रम तो उसे उसके ही कॉलेज लेकर आया था। शिवानी ने बहुत कोशिश की विक्रम को रोकने की कि वह उसे कॉलेज लेकर न जाए, लेकिन विक्रम ने शिवानी को अपने बाहों में उठाया और कॉलेज कैंपस के अंदर ले गया। थोड़ी ही देर में विक्रम शिवानी को लेकर ऑडिटोरियम में पहुंच चुका था और वहां पहुंचकर उसने अनाउंसमेंट बेल बजाकर सारे स्टूडेंट को इकट्ठा कर लिया था और माइक अपने हाथों में लेते हुए बोला, मैं जानता हूँ कल आप लोगों ने जो भी वीडियो और फुटेज देखे उसके बाद आप लोगों को यही लग रहा होगा कि मेरा और शिवानी का क्या रिश्ता है। इनफैक्ट लग नहीं रहा, कुछ लोगों ने तो अपने अकॉर्डिंग मान भी लिया है कि हमारा कोई ना कोई गलत रिश्ता है। आप लोगों के दिमाग में ये घटिया सोच जिस भी इंसान की वजह से गई है उसे इंसान की डिटेल्स मैंने डीन सर को दे दी है, जल्द ही वह इंसान आपको कॉलेज से बाहर दिखेगा। विक्रम की यह अनाउंसमेंट सुनते ही राहुल के पैरों तले तो जमीन खिसक गई। राहुल का अपने लिए इतना ही डरना काफी नहीं था कि विक्रम ने अचानक से सबके सामने शिवानी का हाथ पकड़ा और जोर से माइक पर बोला, और आप मैसेज जिन लोगों को भी लगता है कि मेरा इस लड़की के साथ कोई गलत रिश्ता है उन लोगों को वैसे में कोई सफाई तो नहीं देना चाहता, लेकिन ये जो लड़की मेरे बगल में खड़ी है मुझे जान से प्यारी है, सिर्फ इसकी खुशी के लिए मैं आप लोगों को इस बात का सबूत देने के लिए भी तैयार हूँ कि मैं और शिवानी शादीशुदा हैं और आप लोग कॉलेज स्टूडेंट हैं ना कि स्कूल के बच्चे, तो मैरिड लाइफ में एक कपल के बीच कैसा रिलेशनशिप होता है वह आप समझ सकते हैं। शिवानी और विक्रम शादीशुदा है, ये सुनते ही ऑडिटोरियम हॉल में लोगों के बीच खुसुर पुसुर मच गई थी और विक्रम का सबके सामने ये कन्फेशन कि शिवानी उसकी वाइफ है और शिवानी को बदनाम करने के लिए ये सारी चाल शिवानी के ही क्लासमेट राहुल ने चली थी। इसके बाद सब गिरी हुई नजरों से राहुल को देख रहे थे। कल राहुल की वजह से कॉलेज में शिवानी की जितनी बेइज्जती हुई थी उससे ज्यादा इज्जत आज एक ही पल में विक्रम उसे लोगों की नजरों में दिला गया था। और आज शिवानी भी विक्रम के साथ कॉलेज में रुकने की बजाय उसके साथ ही वापस आ गई थी, क्योंकि अपनी में सब्जेक्ट के क्लासेस तो वह पहले ही मिस कर चुकी थी। उसे विक्रम से इतनी ज़्यादा उम्मीद भी नहीं थी कि जो विक्रम जब भी शिवानी को कॉलेज छोड़ने आता है लोगों की नज़रों से बचकर चुपचाप निकल जाता है, वह आज शिवानी के दो आंसू देखे ही कॉलेज में सबके सामने शिवानी का हाथ ऐसे पकड़कर खड़ा हो जाएगा। थोड़ी देर बाद शिवानी और विक्रम एक साथ कार में थे। शिवानी ने कार स्टार्ट होते ही कार में पार्टीशन ऑन किया। विक्रम के लिए यह मोमेंट थोड़ा हैरानी भरा था क्योंकि शिवानी खुद की तरफ से कार में ही रोमांस स्टार्ट करे। यह मोमेंट विक्रम के लिए थोड़ा सा अनबिलीवेबल था। अगले ही पल शिवानी विक्रम के होठों को अपने होठों में भरते हुए उसे डिपली किस करने लगी, क्योंकि कल अपने और विक्रम के रिश्ते की बेइज्जती वह सह नहीं पाई थी। वही जानती थी कि उसे कितना बुरा लगा था जब वह अपने और विक्रम का रिश्ता लोगों के सामने साबित नहीं कर पाई थी, एक्सेप्ट कर लेगा। विक्रम ने भी शिवानी की गर्दन और कमर को सपोर्ट करते हुए उसे पुश करके अपनी गोद में बिठा लिया और दोनों के बीच होने वाली किस को और इंटीमेट करने लगा, क्योंकि उन दोनों के रिश्ते में अभी कंटिन्यूअसली दो चोटें हुई थी। पहले की दोनों की मनाली ट्रिप पूरी तरह से बर्बाद हो गई थी और दूसरी की शिवानी के कॉलेज में विक्रम और शिवानी के प्राइवेट मोमेंट्स की क्लिप रिलीज होना। इधर खन्ना विला में सुबह सुबह जैसे ही अधिराज की नज़र खुली तो उसे महसूस हुआ कि परिधि उसके बगल में नहीं है। अचानक से उसे कल शाम की बातें याद आने लगी जब पराग परिधि को अपने साथ इस घर से ले जाना चाहता था। ये याद आते ही अधिराज हड़बड़ाते हुए बिस्तर से उठा और सीधा पराग के कमरे की तरफ भागा। पराग के कमरे के पास पहुंचते ही उसे रियलाइज हुआ जैसे परिधि पराग को अपने और अधिराज के रिश्ते के बारे में समझा रही है और पराग भी उससे वादा कर रहा है कि वह अधिराज और परिधि के रिश्ते को समझने की कोशिश करेगा। परिधि इस घर में ही है, वह पराग के कहने पर यह घर छोड़कर नहीं गई। यह महसूस होते ही जैसे अधिराज के दिल को सुकून मिल गया था और अधिराज चुपचाप अपने कमरे की तरफ वापस चला गया। पर से बात करने के काफी देर बाद परिधि अपने कमरे की तरफ गई जहां अधिराज पहले से उसका इंतजार कर रहा था। परिधि के जाते ही अधिराज ने दरवाजे की तरफ बढ़ाकर उसे गले से लगा लिया और दरवाजा बंद करते हुए उसे कमरे के अंदर लाते हुए बोला, मैं समझ गया हूँ जो तुम मुझे इतने दिन से समझाने की कोशिश कर रही थी। लेकिन परिधि आज हैरान थी क्योंकि अधिराज के चेहरे पर उससे बात करते हुए मुस्कुराहट भी थी। उसने अधिराज की तरफ सवालिया नजरों से देखते हुए कहा, क्या समझ गए हैं आप अधिराज?
यही कि मैं स्वरा को कभी वापस नहीं पा सकता और तुम्हें कभी खो नहीं सकता। मैं मानता हूँ मेरे लिए बहुत मुश्किल है स्वरा की यादों से पीछा छुड़ाना, लेकिन अपने आज से जुड़ जाना मेरे लिए बहुत आसान है। अब ये समझने के बाद कि I can't live without you कहकर अधिराज परिधि के होठों पर होंठ रखते हुए उसे किस करने लगा, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे धीरे धीरे अब आज और कल में फ़र्क समझ आने लगा था। परिधि अधिराज का ये खट्टा मीठा लव कन्फेशन सुनकर उसकी किस्में उसका साथ देने लगी। परिधि का साथ पाकर अधिराज अपनी किस को और डीप करने लगा। अधिराज और परिधि दोनों में एक दूसरे को तब तक किस किया जब तक दोनों को ही सांस लेने में दिक्कत नहीं होने लगी। परिधि भी समझ गई थी कि अपना तो अधिराज खुद ऑफिस जाएगा और ना ही आज परिधि को हॉस्पिटल जाने देगा, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। अगले ही पल अधिराज में परिधि को अपनी बाहों में उठाया और उसे सोफे पर लेटाते हुए यहाँ वहाँ किस करने लगा। परिधि ने अधिराज को रोकते हुए कहा, अधिराज प्लीज स्टॉप, आप ये क्या कर रहे हैं? टाइम तो देखिए जरा, आपके ऑफिस जाना है और मुझे हॉस्पिटल। तभी परिधि के मुंह से एक जोर की आह निकली क्योंकि अधिराज ने उसके सीने को अपने दोनों हाथों से प्रेस करते हुए कहा, I think तुम्हें अभी टाइम नहीं बल्कि माहौल देखना चाहिए। इस समय तुम्हारी जरूरत हॉस्पिटल से ज्यादा तुम्हारे इस पति को है जो अभी के अभी तुम्हें अपना बनाया चाहता है। और मुझे माँ से ये भी पता चल चुका है कि तुम मुझे अस्पताल से लीव लेकर कुछ दिनों के लिए बाहर लेकर जाना चाहती थी ताकि मैं रिलैक्स फील कर सकूं और अतीत से बाहर आ सकूं। मेरे लिए तुमने हॉस्पिटल से महीने भर की छुट्टी भी ली हुई थी और अभी तुम्हारा पति तुमसे सिर्फ तुम्हारा आज का दिन मांग रहा है और तुम उसमें भी नखरे कर रही हो। जब प्यार और परवाह इतनी है तो थोड़ा सा रोमांस नहीं कर सकती, कहते हुए अधिराज परिधि की गर्दन और कॉलर बोन पर किस करने लगा। लेकिन अधिराज, आपने कल शाम से आज सुबह तक में मुझे बुरी तरह से थका दिया है, मैं अब आपका साथ नहीं दे सकती, परिधि ने अधिराज की पकड़ से छूटने की कोशिश करते हुए कहा। साथ नहीं देना है तो मत दो, पर मुझे फील तो कर सकती हो, बस मेरे मूवमेंट्स और प्यार को तुम पर फील करो, कहते हुए अधिराज परिधि के कॉलर बोन पर हल्के हल्के बिट्स और किस करने लगा। अच्छा चलिए ना, हम दोनों बेड पर चलते हैं, सोफे पर थोड़ा कंजेस्टेड है, परिधि ने अधिराज की तरफ देखते हुए कहा। इसीलिए तो मैं भी बिस्तर पर नहीं जाना चाहता ताकि जब मैं तुम्हें ढेर सारा प्यार कर लूं उसके बाद भी तुम चाह कर भी मुझसे दूर ना जा सको। बेड पर इतनी सारी जगह होती कि तुम किस कोने से भागकर निकल जाती हो, मुझे पता ही नहीं चलता। अभी सोफे में इतनी कम जगह है कि मैं प्यार करने के बाद भी तुम्हें पकड़कर रखूंगा और तुम भाग तक नहीं पाओगी मेरे पास से, कहते हुए अधिराज ने परिधि के होठों को अपने होठों में भर लिया और उसे डिपली किस करने लगा। परिधि को अधिराज में रातों रात आए इस बदलाव की वजह समझ में नहीं आ रही थी, लेकिन फिर भी अधिराज का प्यार और उसका पैशन देखकर परिधि मजबूर थी उसका साथ देने के लिए, क्योंकि अधिराज के परिधि के करीब आने की बेकरारी परिधि को भी समझ में आ रही थी, लेकिन अधिराज में कल रात परिधि से इतनी मेहनत करवाई थी कि वह बहुत थका हुआ महसूस कर रही थी। लेकिन उसके थकने से क्या, जब अधिराज उसकी थकान को समझे तब ना अधिराज को तो बस अभी के अभी पूरी की पूरी परिधि चाहिए थी, क्योंकि जब तक वह जानता था कि परिधि अकेली है और वह अधिराज को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी तब तक अधिराज को परिधि की जरूरत महसूस नहीं हुई। लेकिन कल जैसे ही पराग ने उसे अपने साथ ले जाने की बात की, अधिराज को ये बात समझ में आ गई थी कि वह परिधि को खो नहीं सकता और स्वरा को पा नहीं सकता और सुबह सुबह परिधि को अपने पास बेड पर ना पाकर अधिराज कितना बेचैन हुआ था ये तो अधिराज ही जानता था। अधिराज आज परिधि के करीब जाने को जितना ही बेचैन था, परिधि को अब ये सुनकर कि उसे अस्पताल नहीं जाना है उतनी ही नींद आ रही थी। परिधि नींद में कुनमुना रही थी और अधिराज उसके करीब आने की कोशिश किए जा रहा था। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।